हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो चलिए आज हम शुरू करने वाले हैं Chronic Bronchitis. एक एक करके जो COPD के जो चारों पांचों डिजीज हैं उन सब के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। Chronic Bronchitis में हमें सबसे पहले डेफिनेशन जाननी है। डेफिनेशन क्या होती है कि सबसे पहले यहाँ देखो सब लोग, है ना। चलो ख़त्म कर दिया मैंने इसको। डेफिनेशन क्या होती है, दो या दो से अधिक ईयर्स तक, कंसेक्यूटिव ईयर्स तक सिम्टम्स आ रहे हैं। क्या सिम्टम आ रहे हैं भैया, इतने साल से दिक्कत है। क्या दिक्कत है, प्रोडक्टिव कफ आ रहा है, प्रोडक्टिव कफ आ रहा है, बना ही रहता है साल में greater than three months, at least तीन महीने तक बना रहता है एक साल में, फिर ख़त्म हो जाता है, फिर हो सकता है अगले साल फिर आए, फिर तीन महीने तक बना रहता है, ठीक है। प्रोडक्टिव कफ होता है, परसिस्टेंट कफ होता है, तो ये इसकी प्रॉब्लम होती है। क्लिनिकल डेफिनेशन होती है, ये याद रखना है, on the basis of clinical definition याद रखना है, ठीक है। तो क्या है, clinically defined persistent cough with expectoration on most days at least three months of the year for two or more consecutive years, characterized by, ऐसा क्यों होता है, over secretion of mucus, inflammation of bronchi is not prominent, ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं होता है, ठीक है। ये दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। क्लिनिकली डिफाइंड होती है क्योंकि जब आप एक एम्फाइसेमा पढ़ेंगे ना, वो उसके एक अलग क्राइटेरिया है डेफिनेशन का, ठीक है। चलो ईटोपैथोजेनेसिस, तो सबसे कॉमन जो ईटोपैथोजेनेसिस है वो स्मोकिंग हो गई, जो सारे COPD डिजीजेज में होती है। फिर एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन का भी रोल है, इन्फेक्शंस का भी रोल है, फैमिलियल एंड जेनेटिक फैक्टर्स का भी थोड़ा बहुत रोल है, ठीक है। जो एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन है उसमें आपका जो पॉल्यूशन आ जाएगा, एक तो एक्सपोजर आ जाएगा, है ना, सल्फर डाइऑक्साइड का, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स का, इनका जो एटमॉस्फेयर में पॉल्यूशन होता है। इन फिर एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन में दूसरा जो कॉटन मिल्स वगैरह होती हैं उनमें भी होता है, एस्बेस्टोसिस का, है ना, इसका भी दिक्कत आएगी। फिर इन्फेक्शंस में कई सारे वायरल और वायरल इन्फेक्शंस मोस्टली प्रोमिनेंट है, ठीक है। चलो स्मोकिंग के बारे में बात करते हैं। स्मोकिंग मेजर पॉजिटिव फैक्टर है, चार से दस टाइम प्रोनेस हो जाती है, मतलब चांसेस बढ़ जाते हैं अगर कोई स्मोकिंग करता है, COPD होने के चांसेस चार से दस गुना बढ़ेंगे, ठीक है। क्रॉनिक COPD में भी Chronic Bronchitis. उसके बाद सी स्मोकिंग करती क्या है, तो सिलियरी मूवमेंट्स इम्पेयर कर देगी, ठीक है। सिलियरी मूवमेंट्स क्या होते हैं, जो भी चीज़ हमारे बॉडी के अंदर गई, कुछ भी डस्ट पार्टिकल्स, तो वो सीलिया उसको ऊपर की ऊपर की तरफ ले लेके जो अपना एयरवे है, लोअर एयरवे है, उसे क्लियर कर देते हैं। फंक्शन ऑफ एल्वियोलर मैक्रोफेजेस भी इम्पेयर हो जाता है, उसको भी रोक देती है स्मोकिंग। क्या कर एल्वियोलर मैक्रोफेजेस का जो फंक्शन होता है कि भैया कोई भी बाहर की चीज़ आ रही है, टॉक्सिन्स आ रहे हैं, या फिर जो पैथोजेंस आ रहे हैं तो उनको, उनसे भी लड़ती है ये मैक्रोफेजेस, उसको ख़त्म कर देते हैं। लेकिन अब उनका भी, उनको भी रोक दिए भाई, तो उनकी भी बैंड बजा दी है। फिर leads to hypertrophy of hyperplasia of mucus secreting glands, ठीक है। जब जो स्मोकिंग है उस, उसका जो, उसमें जो टॉक्सिन्स हैं वो जितना ज़्यादा आप स्मोक करोगे उतना ज़्यादा म्यूकस सीक्रेट होगी कि भैया उसे लगेगा कुछ बाहर की चीज़ आ रही है तो अपन उससे लड़ते हैं। तो म्यूकस की धीरे धीरे ओवर टाइम में हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लेजिया होने लगेगा म्यूकस सीक्रेटिंग ग्लैंड्स का। हमारा अल्टीमेट रोल क्या है इन सब चीज़ों का? ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करना। तो म्यूकस जब बहुत ज़्यादा होने लगेगी तो ऑब्स्ट्रक्शन आगे भी एक और चीज़ पढ़ेंगे हम, ठीक है। म्यूकस सिक्रेटिंग ग्लैंड से तो ऑब्स्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा होने लगेगा, ठीक है। हाइपरप्लेजिया, हाइपरट्रॉफी हो रही है तो हाइपरट्रॉफी में भी वो बढ़ेंगे। तो अगर ल्यूमन मेरी इतनी है और इतनी ग्लैंड है नॉर्मली, और अगर हाइपरट्रॉफी से इतना हो गया तो ये जो ल्यूमन है वो तो कम हो गई ना, तो यही डिफरेंस आता है। इसका रीड इंडेक्स होता है, वो भी पढ़ेंगे क्या होता है, ठीक है। Obstruction of small airways stimulate vagus leading to bronchoconstriction. अब ये तो ठीक है, उसके बाद जब स्मॉल एयरवेज को भी ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो वहां पर वेगस नर्व रहती है, वेगस नर्व फिर और रिफ्लेक्स ब्रोंको कंस्ट्रक्शन करवा देती है, भैया ठीक है और करवा देंगे, तो पूरा बढ़ जाता है वो, ठीक। चल फटाफट इसको मिटा देता हूँ। उसके बाद हम आते हैं CFTR डिसफंक्शन में, एक्वायर्ड CFTR डिसफंक्शन। अब मुझे बताओ इनहेरिटेड CFTR डिसफंक्शन किस चीज में होता है, कहाँ पे होता है, ठीक है, ये बताओ आप फटाफट से वीडियो पॉज करके कमेंट करो, फिर आखिरी में हम इसको डिकोड करेंगे क्या में होता है CFT, CFTR का। अरे यार CFTR का फुल फॉर्म ही मैं बताऊंगा, वो या तो गूगल से देख लो, तब तक मैं बताऊंगा बाद में, है ना। CFTR में इसमें कुछ ना कुछ डला हुआ है, ठीक। चलो, In which can cause secretion of abnormal dehydrated mucus that exacerbates the severity of bronchus, chronic bronchitis. अब जब CFTR dysfunction होता है, एक्वायर्ड होता है, ये सिगरेट स्मोकिंग के थ्रू होता है, तो ये सीक्रेट जो म्यूकस होती है वो निकल तो रही ऑब्स्ट्रक्ट, ठीक है, ज़्यादा निकल रही, लेकिन अब इन्होंने CFTR डिसफंक्शन करवा दिया तो वो डिहाइड्रेटेड निकल रही, मतलब थिक हो गई है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा म्यूकस हो गया है जो कि ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करेगा, ठीक है। ये स्मोकिंग जो है इतनी सारी चीज़ें करवाती है। वन टू तीन में one two three five points लिख देना और फोर्थ CFTR डिसफंक्शन, ठीक है। अब हम आते हैं एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन पे, ठीक है। Atmospheric pollution higher incidence in industrialised urban areas where air is polluted. Urban areas में ज़्यादा होता है, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, पार्टिकुलेट डस्ट है, toxic fumes increase the risk बढ़ा देते हैं। ऑक्यूपेशन में सर्टेन ऑक्यूपेशन ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक डस्ट है, कॉटन मिल्स में एस्बेस्टोसिस, मतलब ये सब चीज़ें होती है, प्लास्टिक फैक्ट्रीज हैं, ये इन रिस्क ज़्यादा होता है इनका, ठीक है। उसके बाद इन्फेक्शंस में आते हैं तो बैक्टीरियल, वायरल और mycoplasmal infections contribute bronchitis and cigarette smoking predisposes to infection exacerbation, दोनों चीज़ें ही हैं, ठीक है। आ, वायरल, बैक्टीरियल या माइकोप्लाज्मा करवाते तो हैं ही, लेकिन जो सिगरेट स्मोकिंग होती है ना, स्मोकिंग जो है वो इनका रिस्क भी बढ़ा देती है, तो स्मोकिंग का भी रोल है इसमें, ये रिस्क बढ़ा देगी, ठीक है। Familial genetic factors poorly defined है, लेकिन familial tendency and genetic predisposition होता है। नॉन स्मोकर फैमिलीज में expose to passive smoking increase blood levels of carbon monoxide हो सकता है, ठीक है। तो ये family non smoker family members को भी हो सकता है, जेनेटिक हल्का बहुत पुअरली डिफाइंड है, थोड़ा बहुत है लेकिन होता है। पैसिव स्मोकिंग का रोल यहाँ पे आया है, ठीक है। अब हम आते हैं मॉर्फोलॉजिकल फैक्टर्स। मॉर्फोलॉजिकल फैक्टर्स क्या होता है? मॉर्फोलॉजी, मॉर्फोलॉजिकल फैक्टर्स का मतलब होता है कि जो बाहर से दिख रहा है, ग्रॉसली जो हम देख रहे हैं, मॉर्फोलॉजिकल में ग्रॉसली आता है और एक माइक्रोस्कोप में जो हम माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो ग्रॉसली में thickened hyperaemic oedematous bronchial wall दिखेगा। अगर किसी की ऑटोप्सी होती है COPD पेशेंट की तो हम ये देखिएगा थिकंड मोटी मिलेंगी, हाइपर, हाइपरेमिक मतलब काफ़ी सारी ब्लड वेजल्स रहेंगी, इडीमेटस सूजन रहेगी उसमें ब्रोंकियल वॉल में, है ना। ल्यूमिना में contain mucus plugs purulent exudate, कई सारा म्यूकस प्लग्स रहेगा, ल्यूमन भरी होगी म्यूकस से, ठीक है। तो ये समझ में आ रहा है जो इटियोलॉजी थी, स्मोकिंग कर रहा था या इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन के कारण हुआ या फिर आ, कोई सारे इन्फेक्शंस थे उनके कारण हुआ। तो स्मोकिंग से क्या हुआ, इन्फेक्शन और स्मोकिंग का भी रिलेशन है। स्मोकिंग प्रीडिस्पोज कर देती है इन्फेक्शंस के लिए, क्यों? क्योंकि स्मोकिंग एल्वियोलर डिसफंक्शन को, एल्वियोलर जो मैक्रोफेजेस थे उनको भी हटा रही थी, है ना। तो ये भी हमें ध्यान है, एल्वियोलर मैक्रोफेजेस थे उनको भी खत्म कर रही थी, तो स्मोकिंग ऐसे इन्फेक्शन करवाती है, ठीक है। म्यूकस प्लग्स में, म्यूकस प्लग्स में इन्फ्लेमेशन एंड फाइब्रोसिस में lead to marked narrowing of bronchial walls in the most severe cases where obliteration of lumen due to fibrosis bronchial bronchitis bronchiolitis obliterans. इसमें एक चीज होती है म्यूकस प्लगिंग के कारण, इन्फ्लेमेशन के कारण और फाइब्रोसिस के कारण इतना ज़्यादा सीवियर केसेस में इतना ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है कि ल्यूमन पूरी तरीके से बंद हो जाती है, जिसको हम ब्रोंकियोलाइटिस ऑब्लिटरेंस बोलते हैं, ठीक है। इसमें भी जो फाइब हमें म्यूकस प्लगिंग समझ में आ रहा है, इन्फ्लेमेशन समझ में आ रहा है, फाइब्रोसिस का ऐसे होता है, फाइब्रोसिस में भी स्मोकिंग का रोल है। तो स्मोकिंग बहुत बड़ा कम मेजर फैक्टर है COPD या ब्रोंकाइटिस करवाने के लिए, Chronic Bronchitis करवाने के लिए, ठीक है। चलो अब माइक्रोस्कोपिकली बात करते हैं। माइक्रोस्कोपिकली में रीड इंडेक्स बढ़ा हुआ मिलेगा, indicating hypertrophy of and hyperplasia of submucosal glands. Reed index होता क्या है? ये हमारी ब्रोंकियल वॉल है, ये मान लीजिए कार्टिलेज है, ठीक है, ट्रैकिया के अंदर जो होता है वो सेमी सर्किल होता है, बाकी तो सब जगह तो कार्टिलेज रहेगा, रिंग्स रहेंगी। उसके बाद ये ग्लैंड्स है, ठीक है, और ये ल्यूमन है। ये नॉर्मल मैंने पेशेंट का बना दिया, नॉर्मल इंसान का है। लेकिन अगर ठीक है, एक COPD वाला सिगरेट स्मोकिंग वाला पेशेंट है, ये हमारा कार्टिलेज हो गया, ये जो ग्लैंड्स है बढ़ जाएंगे और जो ल्यूमन है वो छोटे हो जाएंगे। तो रीड इंडेक्स क्या होता है, ये जो पूरी ब्रोंकियल वॉल है और ये जो म्यूकस ग्लैंड्स है, सब म्यूकोसल ग्लैंड्स है, इनका रेशो होता है। इसको हम बोलते हैं ए और इसको हम बोलते हैं बी। तो ए अपॉन बी होता है रीड इंडेक्स। तो नॉर्मल इंडिविजुअल जो रहता है उसमें इक्वल्स टू या लेस देन 0.4 होता है, ठीक है। ब्रोंकाइटिस वाले पेशेंट्स में ये प्लस ये, तो ए बढ़ गया तो बढ़ जाएगा, ग्रेटर देन या इक्वल्स टू 0.5 अगर होता है तो Chronic Bronchitis हम बोलते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है, ए अपॉन बी होता है रीड इंडेक्स। <clears throat> क्या होता है, hypertrophy and hyperplasia of submucosal glands बढ़ जाएगा तो ए बढ़ गया तो ये 0.5 या 0.5 से ज़्यादा हो जाएगा तो हम Chronic Bronchitis बोलेंगे। ब्रोंकियल एपिथेलियम में show squamous metaplasia and dysplasia, little chronic inflammatory cell infiltrate. अब ब्रोंकियल एपिथेलियम में स्क्वैमस मेटाप्लेसिया और डिस्प्लेसिया में स्मोकिंग ये भी करती है, है ना, smoking plus vitamin A deficiency <coughs> carcinoma की तरफ लेकर के जाती है, तो मेटाप्लेसिया डिस्प्लेसिया ये एक इनिशियल चीज मिल सकती है। क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी सेल इन्फिल्ट्रेट मिलेंगे। Non cartilage containing small airways, goblet cell hyperplasia, intraluminal peribronchial fibrosis. जो नॉन स्मॉल एयरवेज होते हैं वहाँ जहाँ पे कार्टिलेज नहीं होता है वहाँ पे गॉबलेट सेल की हाइपरप्लेजिया मिलेगी, इंट्राल्यूमिनल एंड पेरीब्रोंकियल फाइब्रोसिस मिलेगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, है ना। रीड इंडेक्स बड़ा होगा पता चल जाएगा, स्क्वैमस मेटाप्लेसिया डिस्प्लेसिया होगा, इन्फ्लेमेटरी इन्फिल्ट्रेट्स मिलेंगे, है ना, लिम्फोसाइट डब्ल्यूबीसी वगैरह रहेंगे, लिम्फोसाइट्स न्यूट्रोफिल्स वगैरह। चौथे नंबर पे नॉन कार्टिलेज स्मॉल एयरवेज में पेरीब्रोंकियल फाइब्रोसिस और गॉबलेट सेल हाइपरप्लेसिया, दो चीजें हैं, ठीक है। तो रीड इंडेक्स मैंने बता दिया। Reid index the ratio between thickness of submucosal glands, hypertrophy and hyperplasia in the cartilage containing large airways to that of total bronchial wall, है ना। लार्ज एयरवेज में है, याद रखना, स्मॉल एयरवेज और cartilage containing large airways, cartilage होना चाहिए यहाँ पे। अगर कार्टिलेज नहीं है तो फिर हम स्मॉल एयरवेज में रीड इंडेक्स नहीं निकालेंगे, याद रख लो।
है ना। तो ये डायग्राम देख लो, डायग्राम रीइंडेक्शन chronic Bronchitis वही मैंने बनाया, ये ए है और ये बी है। Basement membrane, mucus gland, mucus lining, cartilage, यहाँ भी कार्टिलेज है, यहाँ पे रेशियो जो है वो बढ़ गया है, ठीक है। <coughs> अब क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो persistent cough and copious expectoration typically worsen by cold weather, काफ़ी सारा कफ आएगा, बहुत सारा एक्सपेक्टोरेशन आएगा, वर्सन बाय कोल्ड वेदर, ठंड में और ज़्यादा क्यों हो जाता है वर्सन, पता है क्या, बताओ? कोल्ड वेदर में क्यों हो जाता है? कोल्ड वेदर में क्योंकि वेसो कंस्ट्रिक्शन होता है। सेम चीज़ होती है जब हम बोलते हैं ना, मम्मी बोलती है कि पानी मत पियो, ठंडा पानी मत पियो, उससे सर्दी हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो उससे वेसो कंस्ट्रिक्शन होता है। मेनली वेसो कंस्ट्रिक्शन में ब्लड सप्लाई अगर अच्छी नहीं है, ब्लड सप्लाई अच्छे से नहीं पहुंची है, तो डब्ल्यूबीसी लिम्फोसाइट्स नहीं पहुंच पाएंगे। तो अगर वहाँ पे वायरल वायरल वायरस होगा पहले से ही, जो जिसके लिए इम्यूनिटी आप अच्छे थे, लेकिन वेसो कंस्ट्रिक्शन या ठंड के कारण से वो वायरस वो अपना प्रोलिफरेट कर जाएगा, है ना, इन्वेड कर जाएगा और फिर वो इन्फेक्शन क्रिएट कर सकता है। चलो अब हम क्या आते हैं, recurrent respiratory infections are common, क्योंकि स्मोकिंग से उसका पूरा वो इम्यूनिटी मैक्रोफेजेस खत्म हो गए। Dyspnoea is generally more prominent exertion, बहुत ज़्यादा काम वाम करेगा तो डिस्निया, क्योंकि पहले से ही हाइपोक्सेमिया हो चुका है, है ना, ऑक्सीजन उसको मिल नहीं रहा है ऑब्स्ट्रक्शन के कारण से। तो अब आते हैं अगले क्लिनिकल फीचर्स में, ब्लू ब्लोटस इंपॉर्टेंट है, राइट। फिर blue bloaters cyanosis and oedema due to chronic hypoxia. Blue bloaters important क्यों है? क्योंकि ब्लू ब्लोटर्स के साथ में एक और होता है पिंक पफर्स। पिंक पफर्स आपको कहाँ मिलता है? एम्फाइसेमा में, ठीक है, एम्फाइसेमा में मिलता है। इसको एफ भी बना सकते हो तो याद करने के लिए, ठीक है। तो ब्लू ब्लोटस हो गया, साइनोसिस क्योंकि क्रॉनिक हाइपोक्सिया ऑब्स्ट्रक्शन है, इसके कारण हाइपोक्सिया है, इसके कारण साइनोसिस है, ठीक है। फिर राइट साइडेड हार्ट फेलियर है, क्यों होता है वो हमें जानना है। Chest X-ray shows enlarged heart with prominent vessels due to pulmonary hypertension. अब ये राइट साइडेड हार्ट फेलियर मैं बताता हूँ क्यों होता है, ठीक है। तो ये हमारा लंग्स है, ठीक है, अच्छे से बना देते हैं। ये लंग्स है और ये हार्ट है, हार्ट में एल ए है, एल वी है, आर वी है और आर ए है, ठीक है। ये हमारी बॉडी है। तो लेफ्ट वेंट्रिकल से बॉडी में जाता है, बॉडी से फिर कहाँ जाएगा, लेफ्ट एट्रियम में, है ना, इम्प्योर ब्लड है, फिर लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा और लेफ्ट वेंट्रिकल हार्ट में जाएगा प्योरिफिकेशन के लिए। उसके बाद प्योरिफिकेशन के बाद ये लेफ्ट एट्रियम में आएगा वापस, और उसके बाद फिर वो प्योर ब्लड पूरी बॉडी में जाएगा। अब होता क्या है, यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी है, तो जो ब्लड वेजल्स हैं यहाँ पे वो कंस्ट्रिक्ट होती हैं, और आर्टरीज जो स्पेशली वो कंस्ट्रिक्ट होती हैं, और जो हाइपरटेंशन है वो ब्लड प्रेशर है यहाँ पे, pulmonary hypertension, pulmonary blood pressure बढ़ जाता है, ठीक है। पल्मोनरी बीपी इसको मैं ऐसे लिखूं, इसमें जो पल्मोनरी ब्लड प्रेशर है वो बढ़ जाता है ऑक्सीजन की कमी के कारण। तो यहाँ पे जो प्रेशर है वो बढ़ गया है ओवरऑल कंस्ट्रिक्शन के कारण। जब यहाँ पे प्रेशर बढ़ा तो राइट वेंट्रिकल जो है उसको भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने पड़ेगी, तो ओवर टाइम राइट वेंट्रिकल की जो है वो हाइपरट्रॉफी होने लगती है। ये हाइपरट्रॉफी हो गई। अब राइट वेंट्रिकल की हाइपरट्रॉफी हो गई ओवर टाइम, तो धीरे धीरे फिर ये जब हाइपरट्रॉफी होगी लेकिन उतनी ऑक्सीजन मिलेगी नहीं, तो ये फेल होने लगेगा। जब ये फेल होने लगेगा राइट वेंट्रिकल का प्रेशर बढ़ेगा, राइट वेंट्रिकल का प्रेशर बढ़ेगा, यही प्रेशर राइट एट्रियम में जाएगा, राइट एट्रियम का प्रेशर जब बढ़ेगा तो बॉडी में प्रेशर बढ़ने लगेगा, और जब बॉडी में फ्लूइड बिल्डअप होने लगेगा, फ्लूइड का प्रेशर बढ़ने लगेगा, तो इडीमा होगी, तो जनरलाइज्ड इडीमा, पल्मोनरी इडीमा, ठीक है। तो ये राइट साइडेड हार्ट फेलियर का फीचर होता है, इडीमा, पल्मोनरी इडीमा हो रही है मतलब राइट साइडेड हार्ट फेलियर है, ठीक है। तो ये इससे समझना है आपको। सेम चीज आ गई अब यहाँ पे कि एक्सरे में भी हार्ट बढ़ा हुआ मिलेगा, enlarge heart with prominent blood vessel due to pulmonary hypertension. चलो उसके बाद ये जो डायग्राम है ये कोई ब्लू ब्लोटर्स Chronic Bronchitis में मिलेगा, पिंक पफर्स एम्फाइसेमा में मिलेगा। इंपॉर्टेंट एम्फाइसेमा का देखो, ये तब होता है, एम्फाइसेमा हम आगे पढ़ने वाले हैं, एम्फाइसेमा और जो Chronic Bronchitis है ये सिमिलर एक ही पेशेंट में बहुत ज़्यादा इनके साथ कॉम्बिनेशन में मिलता है, कॉम्बो मिलता है इनका। लेकिन there are certain situations in जिनमें कि जो एम्फाइसेमा का कंपोनेंट है वो बहुत ज़्यादा होता है, डोमिनेंट होता है, और there are certain situations in which chronic bronchitis has a dominant component. So जो पिंक पफर्स होते हैं वो उन, उन लोगों में मिलता है, उस तरह के दिखते हैं जिसमें एम्फाइसेमा कंपोनेंट ज़्यादा होगा, और ब्लू ब्लोटर्स Chronic Bronchitis अगर ज़्यादा कंपोनेंट है तो उनमें मिलेगा। At the end one spectrum, वही लिखा है इन्होंने, at one spectrum lie pink puffers prevent patient in which whom emphysema dominate करता है। Classically the patient is barrel chested रहेंगे विथ ऑब्वियसली प्रोलॉन्ग्ड एक्सपिरेशन रहेगा, हंच्ड ओवर पोजीशन रहेगी, breathe through purse lipped breathing. बस ये एक इंपॉर्टेंट है कि पर्स लिप्ड ब्रीदिंग आपको मिलेगी।
क्लिनिक्स में आप जब जाओगे तो ये ध्यान रखना है, पर्स लिप ब्रीदिंग अगर मिल रही है पेशेंट को तो आप कहाँ दोगे, COPD की तरफ ध्यान लाएगा। COPD में फिर आप डिफरेंशिएट करना कि Chronic Bronchitis है कि मतलब, अ, स्पेशली एम्फाइसेमा वाले पेशेंट में पर्स लिप ब्रीदिंग मिलेगी, ठीक है। Chronic Bronchitis और COPD का जो कॉम्बि-, अ, एम्फाइसेमा का जो कॉम्बिनेशन रहेगा पर्स लिप ब्रीदिंग, ये कैरेक्टरिस्टिक होती है। टीचर ऐसे ही पूछेगा आपसे किस तरह की ब्रीदिंग मिलेगी। और एक वाला स्पेक्ट्रम ये है, और दूसरे हैंड पे क्रॉनिक प्योर Chronic Bronchitis जिसमें कि ब्लू ब्लोटर्स बोला जाता है, उनका जो कार्डिनल सिम्टम्स होते हैं क्रॉनिक कफ, प्रोडक्टिव कफ रहेगा, हाइपरकैपनिया रहेगा, हाइपोक्सेमिया रहेगा, माइल्ड साइनोसिस उनको मिलेगा, ठीक है। अच्छा, COPD में वही पिंक पफर्स ये रहे, ब्लू ब्लोटर्स ये रहे। एलआर क्या है? एलआर एक लाइकलीहुड रेशियो होता है, रिसर्च का कुछ कंपोनेंट है, तो वो अभी अनरिलेटेड है इससे, है ना। ये याद रखना है। पिंक पफर्स एम्फाइसेमा वाले ये दुबला पतला, COPD वाला अच्छा मोटा तगड़ा, ठीक है। ब्लोटर्स मतलब ये। अगला जो टॉपिक है वो एम्फाइसेमा है। इससे पहले क्लोज करते हैं इसको, बहुत अच्छे से अपना पढ़ाई करना, ठीक है। और अब जो इसको आप, अ, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना, और इसके जो नोट्स हैं वो हमें COPD की जो सीरीज है उसका जो आखिरी वाला पीडीएफ रहेगा, आखिरी वाला जो लेक्चर रहेगा उसमें पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक पूरी COPD पूरा कंप्लीट पांचों चारों डिजीजेज उसकी, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच।